असलाम अलेकम दोस्तों वेलकम टो अमेजिंग केटल पाकिस्तान दोस्तों सोचे के आज आज आपको अपडेट देते हैं फार्म की ब्लॉक मजीद उतरका है एक शैट की जायो खुलियां कम्लीट हो गई है और एक शैट की जायो आदी बनना शुरू हो गई है अभी यह जान है बाकि मापको काम दिखा दूं क्या क्या होगा क्या क्या निवा सामने देख रहा होगा आपको देवार खड़ी करी ओगी यह कंटीनर के बराबर में यह किचन जाया वह लेबर के लिए बनाया है और इंचालला यह तूड़ी जाए वो चार-पांच दिन में जाए वहड़ी जाएगी ट्रांसफर हो जाएगी यह से और यह सारी खुलनीया जाएगी यहां पर भी स्टार्ट करवा दिया है यह बच्छी आप के लिए जाएग बन रहा है यहां पर भी खुलनीया होंगी और इस देगे माशल लाफ है इस सारा का सारा माल साइटिंग से जाए बंदा वह और अपना बंड़ा जाए खा रहा है माशल लाफ है तोड़ा बहुत अंधीरा हो गया शैड में बाकी यह वाइट रूस काला रह गया है अब बाकी एक कालू रह गया हमारे इनको भी जाएगा थोड़ी सी ब्राइट नेस जाए मैंने बढ़ाई है क्योंकि शैड में थोड़ा बहुत अंधीरा है अब तो इनकी साइटिंगे बन गई है के सुबह कर जब इनका वंड़ा होता है तो यह सारे के सारे जाए वो धूप में बन जाते हैं खुली के पास फिर यहां पड़ जाए हो वंड़ा पना के इनको जब डल डाल दिया जाता है तब बारी बारी पच्छडों को लाकर बां तो जाए वो बिलोक वगरा का खत्रा था एक चट टूड़ी आएंगे जैसे वो हलका पुलका क्राइक आया था एक मुलका पी लिया सब को जाए हो मसाला दिया गया है और दो तीन तरीके कार होता है मसाला देने की या तो आप गुड में दे सकता है ठीक है जैसे बारिश वगरा हो तो आप गुड में भी दे दें या मौसम थोड़ा ठंडा हो तो गुड में ही चलता है बाकी इसके लावा पानी में भी दिय जाता है कार पेटिक मिक्चर होता है उसमें भी दिया जाता है तो यह तरीके कार होता है बाकि हमारे कालू है यह वाइट रोस है माशललस है और यह हमारे मिस्टर किंगा है और दिशान भाई आध मारी करते हैं मिस्टरियों के साथ काम करवाने के लिए अजवारिया हमारे पास मारने के लिए लग रहा है चला हुआ इदर से चलता है आधी नहीं रहे दो आई नहीं रहे दो वेलकम टो मेंजिंग कटिल पाकिस्तान अस्सलाम वालेकूम दोस्तों क्या है अमीद करता हूँ सब खेरियस होएंगे और ठीक होएंगे बाकी अलहमदोलिल्ला काम तरक्याती जारी है और माशालला से कालू भाई खाने में लगे हुए और यह थोड़े हैं भी एग्रैसिफ तो दोस्तों खुलियां माशालला से बन चुकी है शेट कम्प्लीट होनके तकरीबन कम्प्लीट है 10 से 12 पंदरा दिन का काम है तो मैं खोरो की अपडेट देता चलूँ माशालला से जानवर जो है वंड़ा खा रहे है यह देखे है खोरे हमने बिल्कुल कम्प्लीट करा लिए यहां की यह पूरी यहां से खोरे कम्प्लीट हो गई है यह सारी यहां तक और यह पुरा शेड हमारा कम्प्लीट हो चुका है और सर्दी आएंगी तो यहां पे पुरा पर्दों से कवर कर दिया जाएगा और परदे भी एरेंज कर लिए गया है वाटर पूरूफ तर पाल है उसके हुक लगके पूरा बंद हो जाएगा इंशालला शेट और थोड़ी सी खुली आए रह गई थी यहां पर यह भी इंशालला कल पूरा यहां से प्लास्टा रोके यह खोरे भी पूरी कंप्लीट हो जा यह तुर्व हटके आगे चली जाएगी तो यहां से भी काम शुरूआ होकर यह पूरी ञोपर इंशालला यहां तक आजाएगी यह एंट तक जाएगी खोर यह तक जाएगी यह पूरा शेड जोएगा हमारा overall complete हो जाएगा इस तरीके से ब्लाक ब्लाक पड़े वे हैं भी काम चल ला है और फिर दोस्तों इंशालला यह हमारा बच्छाओं का सेट अप है और जिस तरीके से वहां पर पूरे बच्छोडों का सेट अप होगा इसी तरीके से यहां बच्छाओं का सेट अप होगा आग यह देखें यहां पर बच्छाओं की हमने खोर बनाना स्टार्ट कर दी है यहां वहांसल में तूड़ी का वह बंकर बनावा नहीं था तो तूड़ी हमने यहां रग दी थी तो यहांसे तूड़ी हटी है तो हमने यह बच्छियाओं के यहां पर खोरे बन गई है अब यह है कि इसपर इंशाललब कल प्लास्टर होके भराई होके ये बच्याओं के खोर पूरी complete हो जाएगी इसी तरीके से ये पूरी आगे continue, ये तूड़ी हमारा बंकर तूड़ी का बन जाएगा तो इंशालला यहां से तूड़ी वहां shift हो जाएगी तो यह पूरा हमारा बच्छाव का सेट आप इस पूरे उसमें जिस तरीके से वो बच्छडों का शेड बना है इंशालला बच्छावं का शेड रहे गा और बीच की जगा जो है यह हमारी बच्छडों को आगुमा के पीछे वाकिंग एरिया जो हम बनाएंगे पीछे अपना जानवरों को और धूप में कच्छे में बानने के लिए यहां से बच्छड़ जाएंगे और यहां का मैं बताता है चलों दोस्तों यहां भी इंशाल्ला यह जितने भी आप यह रास्ते में लगे हैं यह सारे प्लर हड़ जाएंगे यह जितने भी हैं यह पूरा लेविल हो जाएगा एरिया और यहां पर बालू मट्टी दाल के फिर हम इंशाल्ला यहां पर गार्डनिंग बगरा करेंगे और जानवरों को धूप में बादेंगे गेट भी हमारा अलहम एक कमरा और बनाना है लेवर के लिए तो फिर लेवर भी बढ़ानी पड़ेगी यह पानी की खोर है दोस्तों अब यह है कि इस खोर को भी हम इंशाल्ला आगे तक लेके जाएंगे जहां तक यह लकड़ी की खुली पड़ी हुई है और यह पूरी खोर यहां तक आएगी इ खत्म कर देंगे इसमें खुंटे लग जाएंगे और दिन के अंदर जैसे आपको पता है धूप में या का शाम का वंड़ा करना होगा तो इसमें बच्चेयों का वंड़ा होगा रही वह खोर जिसके अंदर बच्चडे खाते थे तो उसके साथ भी उस खोर को भी इंशाल् उसको भी तुड़ा के थोड़ा सीधा करेंगे सीधा करने के बाद इसको भी आगे लेकर चले जहां तक एजिली जानवर बंड़ा खा सके तो यह दो एक तरफ हमारी भश्यो हो जाएंगी एक तरह मारे बचल हो जाएंगे यह ति आज की अबडेट और इंशाल्ला देखते जो भी एक्टिविटी इंशालला हम फॉर्म पे करेंगे आपको अपडेट करते रहेंगे वाकी वकाजवाईना आपको बता दिया है कि जानवरों को आज सब को हमने जो है मसाला दिया है मसाला हम हर तीसरे चौते दिन जानवरों को देते हैं कि उनका हाजमा बहतर है और वो वंडा उठाते रहे और कोई बदजमी है कोई ऐसा कोई इशू ना हो बाकी यह है लोकेशन शेट की इंशालला भी एक महीना लगेगा एक महीने बाद आप पिर आप जब देखेंगे शेट को और जानवरों को सैटिंग से बनावा तो बहुत अच्छा लुक निकलाएगा और फिर फॉर्म भी माशालला से खुबसूरती में आजाएगा यह सारा जितना भी अभी कचरा वगरा यह सारी चीज़े पढ़ी है बिल्कुल किलियर हो जाएगा और यहां पर ट्रैक्टर चलके पूरा लेवलिंग करा देंगे हम यहां पर भालू मट्टी वगरा सब चीज़े डाल देंगे भाई की दोस्तों एक आफसे दौाओं की दरखासत है खुसूसां दौा करें अल्ला पाक हमें हिम्मत दे होसला दे टाकत दे और इस काम में लगे रहने की और आला पाक हर किसी के शर्ट से फितने से नजरो बस मेरी दौाए जितने भी देखने वाले हैं और जो नहीं भी देखे आपको भी आल्ला पाक हर शर्ट फितने से मिहफूँज रखे और आपकी तमाम परिशानियों को अल्लापक दूर करें बस आपकी मुभबत और प्यार और आपकी दुआ चाहिए आज हमारे फार्म के उपर हुदूद आईए हुदूद बाकी में एक व्यू आपको जाए वो भार से भी दे देता हम दोस्तो यह अन्मूल खा रहा है हेलो हाई गल्ले दा अन्मूल सापसे भी हेलो है कैसे हो यह शीश खा रहा है खाने दो और यह गुलदार कहां चड़ावाए देखो हे प्रणा को बुल सबस्क्राइब करो संदी में ब 아니라 सबस्क्राइब करो जैनल को हैे जब फेले बडो कि सदि और पैगाम दोगे को सिंदी दोस्तों को अपने सब देखते हैं हां अं से में बोलो भाई सभी है चिनदी में बोलो शर्वार रहे एइसीपास थ्या सब हेलो कैसे हो यह हमारे खर्गूश साब तो यह है दोस्तो बहार से जाए वह लोग जो आया वह यह और बाकी है शाइनिंग मारे हमारे वाइट रूस यह किंग और यह किंग है यह सफासाइन हां कियाने मसला सइने हाइट थो क्वाइग माश्त रायी है बाकी कालू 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 क कई हैंहें ए ए ए ए है एचा दुस्तर इक और बात बदा चलो यह जो आपको लग रहा है ना इसकी स्किन के अंदर शाइनिंग होती है तो यह चमक रहा है इस विस आपको लग रहा होगा है है वाकि धक्का कहीं और साइट करेंगे यहां से निगाल गया क्योंकि यहां पड़ की जगद हमने बंद किर दिया तो धक्का भी जाओ कहीं और बनाएंगे इसका बाकि यह पाइप वगएर जो ते खोल दी हमने पाइप वगएर बात में लगाने उपर और यह जगा जए यह असल में बचडों के नाने के लिए बनीवें यहां पर यहां पर खड़ा गर की जानवर को नहिलाया जाता है यह हमारा सेप्टिक टैंक इसमें आपको दिख रहा हूंगे होल दोए में सारा जितना भी पानी होता है वो सारा इसमें ज़ए निगल जात जात वोरह दोस्तों उमीद करते हैं वीडियो आपको पसंद आई होगी अपना ख्याल रखिए गा दौआ में याद रखिए गा चैनल को सबस्क्राइब जरूर कर लें दोस्तों बहुत से लोग ऐसे जो कि वीडियो वाच करते हैं ऑब चैनल को अभी तक सब्सक्राइब न करती है बाकि इंशालला उमीद करते हैं वीडियो पसंद आई होगी अपना खायल रखी का नेक्स वीडियो मुला कात करते हैं अलाहाफास